हेलो दोस्तों, तो जैसे कि हमने पहले की वीडियो में पढ़ लिया है आपका ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर और फंक्शनल ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर, तो आज हम इस वीडियो में आपको पढ़ने वाले हैं डिवीजन ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर। तो देखते हैं डिविजनल ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर होता क्या है। आपका डिविजनल ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर है वो बोलता है कि इसमें हम डिफरेंट डिफरेंट इस वो बोलता है कि हम इसमें different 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 product manufacture करते हैं, यानी कि डिफरेंट डिफरेंट प्रोडक्ट बनाते हैं। जैसे कि मान लीजिए कि कोई एक ऑर्गेनाइजेशन है या फिर कोई एक बिजनेसमैन है जो अपने उसमें स्कूटी भी बनाता है, बाइक्स भी बनाता है और साइकिल भी बनाता है। है ये ऑर्गेनाइजेशन तो है एक ही ना, लेकिन अलग अलग चीज़ मैन्युफैक्चर करता है। जो हमने फंक्शनल स्ट्रक्चर में पढ़ा था आपका, उसमें क्या बोलता था, उसमें वो बोलता था, जो फंक्शनल स्ट्रक्चर हमने पढ़ा था उसमें वो बोला था कि वो सिर्फ एक ही प्रोडक्ट बनाता है, सिर्फ एक ही प्रोडक्ट बना रहा था। लेकिन जो आपका डिविजनल स्ट्रक्चर है वो आपके अलग अलग प्रोडक्ट बना रहा है, स्कूटी भी बना रहा है, बाइक्स भी बना रहा है और साइकिल भी बना रहा है। जो ये जितने भी प्रोडक्ट है, स्कूटी, बाइक्स और साइकिल, इन सब के लिए एक सेपरेट यूनिट चाहिए होगा और एक सेपरेट डिवीज़न चाहिए, यानी इनका अलग अलग डिवीज़न होगा। जो बाइक्स है तो एक ही ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, लेकिन इनका डिवीज़न अलग अलग होगा ताकि जो भी जो भी प्रोडक्ट है इन पर ड्यू अटेंशन दिया जा सके और हम हर प्रोडक्ट का मुनाफा दे सकें कि हमें कौन से प्रोडक्ट से कितना मुनाफा मिल रहा है। इन शॉर्ट, जो डायरेक्टिंग जो आपका डिविजनल स्ट्रक्चर है वो एक ऐसा फ्रेमवर्क होता है जिसमें एक बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन अपना ढांचा तैयार करता है अकॉर्डिंग टू द प्रोडक्ट्स. इसमें जो है आप जो डिविजनल स्ट्रक्चर है वो ढांचा तैयार करता है अकॉर्डिंग टू द प्रोडक्ट. जो प्रोडक्ट है इनका अलग अलग सबका अपना अपना ढांचा होगा। ये ऑर्गेनाइजेशन जितने प्रोडक्ट के साथ डील करता होगा उतने प्रोडक्ट्स का ढांचा बना बनाएगा। यही यही कहता है आपका डिविजनल स्ट्रक्चर। ढांचा मतलब समझ रहे हो ना आप कि जो स्कूटी है इसका purchase department, financial department, production department और, और सेल्स डिपार्टमेंट, ये ये एक ढांचा है। ये जो ये वाला ये वाला प्रोडक्ट है इसका एक ही ढांचा होगा। जो बाइक्स है इसका भी अपना अलग डिपार्टमेंट होगा, परचेज डिपार्टमेंट होगा, इसका फाइनेंशियल डिपार्टमेंट होगा, प्रोडक्शन डिपार्टमेंट होगा, सेल्स डिपार्टमेंट होगा, इसका अलग डिपार्टमेंट, इसके अपने अलग डिपार्टमेंट, इसके अपने अलग डिपार्टमेंट्स होंगे। वैसे ही आपके साइकिल में भी अलग अलग डिपार्टमेंट्स होंगे। तो यही कहता है आपका डिविजनल स्ट्रक्चर, जितने प्रोडक्ट्स हमने डिवाइड किए, जितने प्रोडक्ट्स हम बनाते हैं सभी के अपने अपने ढांचे होंगे। देखते हैं एक एग्जाम्पल और मान लीजिए कि इसमें लिखा है, हम इस जो ये लिखा है हम इस एग्जाम्पल को देखते हैं। मैं सीधा लिख के दिखाता हूँ आपको। जैसे ये मैनेजिंग डायरेक्टर है, मैनेजिंग डायरेक्टर है, ये आपके बनाता है अलग अलग प्रोडक्ट। ये बनाता है आपका कॉस्मेटिक्स का, ये बनाता है आपका स्किन केयर और बनाता है फुटवेयर का।
तो जो ये है, ये मैनेजिंग डायरेक्टर है जो जो ये ऑर्गेनाइजेशन, इसमें बंद तो अलग अलग ये है ना, कॉस्मेटिक्स अलग है, स्किन केयर्स के प्रोडक्ट अलग है, फुटवेयर के प्रोडक्ट अलग अलग है। तो इसमें ये तीन डिविजन्स हो गए, ये अलग अलग प्रोडक्शन डिपार्टमेंट है, इनके लिए भी अलग अलग डिपार्टमेंट होंगे। कॉस्मेटिक के लिए भी अलग परचेज डिपार्टमेंट होगा, सेल्स डिपार्टमेंट अलग होगा, फाइनेंशियल डिपार्टमेंट अलग होगा, फाइनेंशियल डिपार्टमेंट अलग होगा और इसमें आपका प्रोडक्शन डिपार्टमेंट अलग होगा। वैसे ही स्किन केयर के लिए सेम अलग अलग डिपार्टमेंट होंगे, purchase department, sales department, production department और financial department. Same to same footwears के लिए, फुटवेयर के लिए भी होगा अलग अलग डिपार्टमेंट। यही कहता है आपका डिवीजन ऑफ द स्ट्रक्चर, इसमें पढ़ सकते हैं आप। तो ये आपके कॉस्मेटिक है ना, इसका भी मैनेजर अलग होगा, स्किन केयर्स के मैनेजर अलग होगा, फुटवेयर्स के मैनेजर अलग होगा, इनके मैनेजर्स भी अलग होंगे, इनके डिपार्टमेंट भी अलग होंगे। तो देखते हैं इसके। तो अब देखते हैं हम एडवांटेजेस ऑफ डिविजनल स्ट्रक्चर। पहला आपका developments of division heads, second है facilitates in fixing accountability, third है promote flexibility and initiative, fourth है फैसिलिटेट्स एक्सपेंशन एंड ग्रोथ। तो हम पहला देखते हैं डेवलपमेंट्स ऑफ डिविजनल हेड्स। तो देखते हैं आपका पहला एडवांटेज क्या है, डेवलपमेंट्स ऑफ डिविजनल हेड्स। जो आपके डिविजनल हेड है उनका डेवलपमेंट होता है। कैसे? जैसे कि मान लीजिए under divisional structure the head of each division is required to look after all the function connected with their product, that is purchasing, production, marketing, etc. This will help in the department of varied skills in the divisional heads and prepares him for higher positions. Divisional के हेड्स हैं उनका डेवलपमेंट कैसे? मान लीजिए एक था आपका साइकिल, एक था आपके बाइक का प्रोडक्ट और एक था आपका स्कूटी, एक था आपका स्कूटी। तो साइकिल का एक मैनेजर था, बाइक का भी एक अपना मैनेजर था, स्कूटी का भी अपना एक मैनेजर था। जैसे कि इन सभी के अपने अपने मैनेजर्स थे, तो, तो जो इनके भी हेड थे, जैसे कि परचेज डिपार्टमेंट, परचेसिंग का, प्रोडक्शन का, इन सब जो ये हेड है ये सब अपना अपना काम देखे हैं। ये काम देखा है परचेसिंग का, प्रोडक्शन का, मार्केटिंग का, ये सब काम देखा है। वैसे बाइक का भी है और स्कूटी का भी है। तो जो जितने भी ये डिविजन्स हैं ये सब एक मैनेजर देखा है, जितने भी फंक्शंस हैं ये मैनेजर देखा है।
परचेसिंग का हो, प्रोडक्शन का हो या मार्केटिंग का हो। तो ये हेल्प करता है डिपार्टमेंट को उनके स्किल्स बढ़ाने में। जब वो तो जब ये काम देखता है तो ये उस उन काम देखते देखते एक्सपर्ट हो जाता है, इसको एक्सपीरियंस हो जाता है कि काम कैसे किया जाता है। तो ये हायर पोजीशन तो ये हायर पोजीशन के लिए तैयार हो जाते हैं। अगला आता आपका फैसिलिटेट्स इन फिक्सिंग अकाउंटेबिलिटी, यानी under division structure division heads are given adequate authority, resources, freedom, decision, freedom decision making related to their decisions. In this situation, they can be held responsible for poor performance, which would not have been possible if organization would have followed the functional structure. जैसे कि हमने बताया है कि अलग-अलग प्रोडक्ट के अलग-अलग हेड है, तो इन सब पे अपनी अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी, अपनी अपनी अथॉरिटी है, सबके पास अपनी अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी अथॉरिटी है, अपने अपने रिसोर्सेस है, अपने अपने फ्रीडम है, ये जस जैसे चाहे वैसा काम कर सकते हैं अपने एम्प्लॉय से, सब पे अपने अपने फ्रीडम अथॉरिटी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। तो यदि सपोज मान लीजिए कि जो उसकी परफॉर्मेंस बहुत अच्छी नहीं है, ये इसके वज-, इसका ज़्यादा प्रॉफिट नहीं होगा, तो ये कोई बहाने नहीं दे सकता कि मुझ पर अथॉरिटी नहीं है, रिसोर्सेस नहीं है, कुछ नहीं है, ये कोई बहाने नहीं दे सकता है। जो इसकी, जो इसकी पूरा परफॉर्मेंस है ये इसके ही वजह से है। जो ये आपका प्रमोट्स फ्लेक्सिबिलिटी एंड इनिशिएटिव, ये क्या था आपका, जो, जो आपका डिवीजन स्ट्रक्चर है उसमें जितने भी प्रोडक्ट आपके वो ऑटोनॉमस यूनिट के साथ काम करते हैं, जितने भी वर्कर उसमें काम करते हैं वो ऑटोनॉमस है। There is freedom in the operation and decision making, उन सब में अपनी अपनी आज़ादी, उन सब में आज़ादी होती है काम करने की और अपने अपने डिसीजन लेने की। ऐसे नहीं है कि जो परचेज, जो, अ, साइकिल वाला हो बाइक वाले को डांटे, जो बाइक वाला हो साइकिल वाले को डांटे, ऐसा नहीं है। So we can say that it promotes flexibility, develops an initiative and lead to the faster decision making. तो ये लास्ट के आपका फैसिलिटेट एक्सपेंशन एंड ग्रोथ, जैसे कि अभी हमने बोला था कि एक ऑर्गेनाइजेशन है जो आपका साइकिल, साइकिल, बाइक और स्कूटी बनाती है, ये अलग-अलग प्रोडक्ट है, ये बनाती है एक ऑर्गेनाइजेशन। तो जो फैसिलिटेट एक्सपेंशन ग्रोथ है ये बोलता है कि यदि यही ऑर्गेनाइजेशन क्या चाहे कि अब कार्स बनाते हैं तो ये बना सकती है, चाहती है एक नया प्रोडक्ट और बनाऊँ, मान लीजिए ये चाहती है क्लोथ्स बना ले, ये अलग प्रोडक्ट बनाना चाहती है, तो ये ईजिली कर सकते हैं क्योंकि इसको इनमें कोई चेंजेस लाने की आवश्यकता नहीं है। जो बाइक, साइकिल और स्कूटी का काम है ये तो वैसे ही चलते रहेंगे जैसे पहले चलते थे, इन्हें कोई चेंज लाने की आवश्यकता नहीं है। जो कार्स है या फिर क्लोथ्स का है ये अपना एक अलग डिपार्टमेंट फिर खोल सकते हैं, यही ऑर्गेनाइजेशन एक नया डिपार्टमेंट खोल सकते हैं ताकि ये एक नया प्रोडक्ट बना सकें। तो यही कहता है इट, जो आपके यही कहता है डिविजन स्ट्रक्चर जो एडवांटेज है ये है फैसिलिटेट्स एक्सपेंशन एंड ग्रोथ, ये एक्सपेंस कर दिया अपना बिजनेस को और ज़्यादा।
देखते हैं हम आपका डिसएडवांटेज ऑफ डिविजनल स्ट्रक्चर। जो पहला है वो है कॉन्फ्लिक्ट बिटवीन डिविजनल हेड्स, यानी कि जो डिविजनल हेड्स है उनके बीच कौन ये, ये है, ये डिसएडवांटेज था आपका फंक्शनल स्ट्रक्चर में भी। तो जो जैसे कि हमने उसमें एग्जांपल दिया था वैसे ही इसमें भी सेम है। जैसे कि हमारे तीन प्रोडक्ट थे, क-, अ, जैसे हम पे तीन प्रोडक्ट थे, बाइक, स्कूटी एंड साइकिल। मान लीजिए इसको फंड आता है, इसको फंड आता है आपका 90 लाख का, इसको फंड आता है आपको 50 लाख का, और इसको फंड आता है 30 लाख का। तो जो स्कूटी वाला है वो बोल सकता है कि बाइक वाले को ज़्यादा फंड क्यों दिए, साइकिल वाला बोल सकता है कि स्कूटी वाले को और बाइक वाले को ज़्यादा फंड काहे के लिए क्यों दिया, मुझे भी दे सकते हो। तो यही है, इनके बीच कॉन्फ्लिक्ट चलती ही आपका पहला डिसएडवांटेज। जो आपका नेक्स्ट डिसएडवांटेज है वो आपका कॉस्टली, जो डिविजनल हेड है वो बहुत ज़्यादा महँगा होता है। क्यों? क्योंकि divisional structure requires similar kind of department for each division. मान लीजिए कि जो बाइक एक था आपका, बाइक का एक था आपका स्कूटी और एक थी साइकिल, इनके अपने अपने डिपार्टमेंट थे। इसके भी परचेसिंग डिपार्टमेंट था, इसका भी सेलिंग डिपार्टमेंट था, इस स्कूटी के अंदर भी परचेसिंग डिपार्टमेंट था, सेलिंग डिपार्टमेंट था, साइकिल के अंदर भी सेम है। तो डिपार्टमेंट तो सेम है, काम तो सेम है, लेकिन सबका अपने अपने डिपार्टमेंट है, ये इसलिए कॉस्टली हो जाता है। जो लास्ट है आपका वो है मिसयूज ऑफ अथॉरिटी, यानी कि अथॉरिटी यानी पावर का मिसयूज करना। जो डिविजनल स्ट्रक्चर है वो प्रोवाइड करता है कम्प्लीटली अथॉरिटी जो पर्टिकुलर डिवीजन हेड्स है। मान लीजिए साइकिल है, बाइक है, स्कूटी है, एक डिविजनल हेड्स है, इन सब के अप, जो मैनेजर्स हैं इन सब पे अपनी अपनी अथॉरिटी है, तो ये इनका मिसयूज कर सकते हैं। In course of time sir divisional heads may misuse his authority and may ignore organisation interest. अपनी अथॉरिटी यानी पावर, जब पावर आता है तो हर कोई ज़्यादा उड़ता है। तो वैसे ही जब मैनेजर्स पर ज़्यादा अथॉरिटी है तो वो ऑर्गेनाइजेशन गो, ऑर्गेनाइजेशन गोल को ध्यान में नहीं रखता है, अपने पावर से कभी किसी को डांट दिया, कभी किसी एम्प्लॉय को डांट दिया, ये है मिसयूज ऑफ द अथॉरिटी। अब पढ़ते हैं हम आपका differentiate between functional and division structure, यानी कि फंक्शनल और डिवीजन स्ट्रक्चर में डिफरेंस क्या है। पहला डिफरेंस है फॉर्मेशन बेस पे। जो फंक्शनल स्ट्रक्चर है वो formed on the basis of major function to be performed, और जो डिविजनल स्ट्रक्चर है formed on the basis of product to be manufactured. जो फंक्शनल स्ट्रक्चर है वो मेजर फंक्शन जो करना है उस बेस पे बनता है, लेकिन जो डि-, जो डिविजनल स्ट्रक्चर है वो प्रोडक्ट के बेस पे बनता है, जितने ज़्यादा प्रोडक्ट उतने ज़्यादा डिविजनल हेड। फिर स्पेशलाइजेशन है, फंक्शनल स्पेशलाइजेशन, और ये जो है ये फंक्शन, फंक्शन स्पेशलाइजेशन यानी जो फंक्शन करते हैं उस पर स्पेशलाइजेशन होता है, और डिविजनल का प्रोडक्ट स्पेशलाइजेशन होता है, यानी जो प्रोडक्ट अलग अलग प्रोडक्ट पे स्पेशलाइजेशन। फिर मार्जिनल डेवलपमेंट, In functional structure middle level management that is departmental heads gets specialization in only one kind of function, so limited development take place. In divisional structure the middle management that is divisional heads looks after wide jobs, so immense development is possible. जो आपका फंक्शनल स्ट्रक्चर है, जो आपका फंक्शनल स्ट्रक्चर का मिडल मैन है यानी डिपार्टमेंटल हेड्स है, वो सिर्फ एक ही जॉब को देखते हैं, तो उनके जो है वो है स्पेशलाइजेशन लिमिटेड है, ज़्यादा बढ़ती नहीं है। लेकिन जो आपका डिविजनल स्ट्रक्चर है, जो उसका डिपार्टमेंटल हेड है, वो अलग अलग प्रोडक्ट्स को अलग अलग प्रोडक्ट को देखती है, तो उनका जो वो डेवलपमेंट है वो बहुत ज़्यादा हो जाता है। फिर देखते हैं फंक्शनल स्ट्रक्चर और डिविजनल स्ट्रक्चर का on the basis of cost. तो फंक्शनल स्ट्रक्चर है वो less cost than less cost होता है, क्योंकि इसमें अलग अलग हेड्स आपको अलग अलग डिपार्टमेंट नहीं बनाना पड़ते हैं, अलग अलग हेड्स नहीं बना, बनाने पड़ते हैं। लेकिन डिविजनल स्ट्रक्चर वो बहुत कॉस्टली होता है, क्योंकि इसमें आपको सिमिलर टाइप ऑफ डिपार्टमेंट बनाने पड़ते हैं अलग अलग प्रोडक्ट के लिए। आपका फंक्शनल स्ट्रक्चर का कोऑर्डिनेशन है वो बहुत टफ हो जाता है, डिफिकल्ट हो जाता है, क्योंकि ये सिर्फ एक ही है, एक वन बॉस है, इसमें एक मैनेजर है जो बहुत पूरा इसको देखता है, परचेसिंग डिपार्टमेंट, सेल्स डिपार्टमेंट सबको देखता है। एक प्रोडक्ट को पूरा कंप्लीट देखना पड़ता है। लेकिन जो आपका डिविजनल हेड का कोऑर्डिनेशन है वो बहुत ईजी होता है, बहुत अच्छे से होता है, क्योंकि इसमें सभी प्रोडक्ट के अपने अपने मैनेजर है, अपने अपने हेड्स है, अपने अपने डिपार्टमेंट, अपने अपने हेड्स है, अपने अपने मैनेजर है, अपने अपने बॉस है, तो ये ईजिली कोऑर्डिने इनके अच्छे, इनके भी अच्छा कोऑर्डिनेशन हो जाता है। इतना ही है, धन्यवाद।